तो यहां पर कॉन बैटा यार सुबह सुबह और निकल गया हूँ मैं अल्मोस्ट जारकन बॉर्टर के पास तो अभी बहुत ही धीरे धीरे जाना पड़ेगा ठीक है और यहां पर कौन बैटा है यार सुबह सुबह यह लोग सोता नहीं है कि रात को शायद कितना कौरा यार तो बहुत ही क्यारफुली चलाना पड़ेगा और बहुत ही क्यारफुली देखना पड़ेगा तो गाईस मिलते हैं जब सन्राइज होगा ठीक है क्याँ कि अभी थो बहुत ही फॉग है और अब लोग वden की कोई मतलब नहीं है ठीक है तो चलिए मिलते हैं जब सन्राइज होगा ठीक है मुझे यहां पर रोकना एक दोस्त को उठाना है यहां से दोबर होरं दे देता हूँ गाड़ी में बंद कर लेता हूँ तब तक वो आ जाएगा और फ्यूल अपी करना है फुल टैंक करना है तो वेट करते हैं तब तक आएगा वह ठीक है तब तक युनों कोरा भी थोड़ा हट जाएगा एट लिस्ट वान पर्जेंट तो हटेगा ना तो घर से निकले हुए तीन गंड़ा हो गया और हालत देखो यार अपना तुरा मतलब लग लग गया ना फेस पे तो अभी हम बहुत ही अच्छा दूप निकला है तो घर से जब निकले था तो बहुत ही कोरा ही कोरा था तो उस टाइम वीडियो नहीं बना पाए तो अभी पहुंचने वाले हैं कलिया चक पार कर रहे हैं तो गाइस मिलते हैं फारक का पे ठीक है तो टॉल गेट पे अभी यह सर्वीस चालू है थोड़ा दियान से चलाना पड़ेगा ठीक है तो गाइस यह है फारक का राइगंज टॉल सेक्शन सो अभी बस फारक का एंटर करने वाले हैं तो टीक है नो क्याश उनली फार्स टैग तो मेरा फार्स टैग लगा हुआ है तो रुखने के लिए बोला गया है यहा ट्रक के लिए भाई सिगनल देगा चलो सिगनल दे दिया हमको यहां पर रुखना पड़ेगा तो तो गाइस सुबह सुबह स्लोली स्लोली ड्राइब कर रहे थे क्योंकि बहुत ही फार्स था कुछ भी नहीं दिख रहा था मतलब यह जो ट्रक का डिस्टेंस है ना कुछ भी नहीं दिख रहा था तो अभी तो बहुत ही अच्छा सन्राइज हुआ है ऐसे कि मैंने बोला कि सन्राइज जब होगा तब आप लोगों से बात करेंगे और रोड्स तो मखन नहीं है बट इट्स ओके ओओ समने बकरी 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 मटन बिर्यानी सामने तो भाई दस बारा मटन बिर्यानी यह देखो तता नहीं यहां पर कितना लिया यार टॉल शायद टू अंडर्ड लिया ऐसे देखा मैंने उस पर लोगाइस फरक का पार करके हम लोग रोकेंगे थोड़ा चाइपानी के लिए और थोड़ा यह आप लोग देख सकते हो अब परक का पहुंच गए आप लोग देख सकते हो राइट साइट में यह फरक का ब्रीज 107 जो हम लोग को एक तक जाना है ठीक है गेट नमबर 107 से एक तक जाना है हम लोगों का और इधर भी शायद न्यू ब्रीज हो रहा है पता नहीं वह यह भी फरक कई है बट अब लोग देख सकते हो चलो ओगर टेक नहीं करोंगा यहां पर देरे देरे जाओंगा और यह राइडर्स चोटे मोटे राइडर्स वाओ किया सीन है यार वाओ किया सीन है यार वाओ किया सामने तो पहाड दिख रहा है वह पहाड सामने वाओ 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 बहुत ही मजा आ रहा यार आप लोग कमेंट कीजिए लाइक कीजिए वीडियो को गाइस वह जंगल घानी जंगल देखो उसमें चाहिए जंगली सुवर वगरा हो सकते हैं यार इदर तो बहुत ही गर्मी है लेकिन यार है ना वाओ वाओ इदर यार आए 28 मतलब सही है ना वाओ क्या सडके है यार गाइस और विवी देख लो साइट से तो गाइस यह है जारकंड अभी पार कर हैं हम लोग पाकूर और यह वाओ क्या टॉड़ी ट्री भी मस लग रहे हैं तो भैंकर भैंकर लग रहा है यार सामने ही क्या है हम लोग तो खिड़की बंद करके बैटे हैं और यह देखो कोईला वहाँ प्रिवाप क्यार फिल्ट्र तो गंदा हो जाएगा पूरा वह भाई साब कुछ नहीं दीग रहा है कुछ नहीं दीग रहा है चलो अभी सही है और ट्रक एक चीज नोटीस करो गाइस यह ट्रक जो आप आप लोग देख रहे हो ना सामने यह पूरा काला हो चुका है क्योंकि यह कोईला फैक्ट्री से आ रहा है और यह मेरा पहली बार है फर्स टाम आ रहा हूं जारकंड आप लोग इंजोई करो वीडियो को और यह ट्रैक्टर बहुत जादा दीख रहा है यार वो क्या पोलते है उसको रेट बहुत जादा लेके जा रहा है इदर से वाँ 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 बहुत ही हाई टेंपरेचर है और यहां पर क्या हो रहा है यह महिलाओ का भीड क्यों है है सइस साधी हो रहा है किसी का साधी नहीं मतलब विडाय ए हो रहा है नहीं तो खाना खाने घुस जाते हैं अम लोग दर से से निकले मोग किलेए यहां पर और बीच में बहुत ही जैम मिला था यह यह आप लोग देख सकते हो ट्रैक्टर उसमें भरा हुआ रेध बहुत सारे ट्रैक्टर जारें पता नहीं यह साहिव बेंगॉल जारा होगा और अगर आप लोग अच्छा से देखो तो सामने पहार दीख रहा होगा ठीक है तो गाइस सामने पहार दीख रहा होगा जूम तो नहीं कर सकता हूँ क्योंकि एक हाथ से गाड़ी चला रहा हूँ और एक हाथ से क्यामरा पकड़ा हुआ हूँ तो सुम करना थोड़ा मुश्किल हो रहा है बट आप लोग देख सकते हो सामने पहाड है गाइस हम लोग क्या कहते थे ना पहले जहरकंड मतलब बहुत ही डीप कुछ ऐसे हम लोग नेगडिबी सोचते थे लेकिन यार बहुत ही अच्छा है तो मिंच से अच्छा है एक्सपेक्टेशन हाई लेवल अब रख सकते हो ठीक है ऐसे नहीं कि एक्सपेक्टेशन कुछ और के और रियालिटिक में कुछ और दिख रहा है ऐसे नहीं मस्त है मस्त यह सामने आप लोग देख सकते वाओ बट इधर का जो मतलब जो लोग है इधर का उन लोगों के लिए तो यह सब नॉर्मल होगा और आपियसली वह नॉर्मल ही होगा वेनेवर यू ट्रैवल टू एनी अधर स्टेट्स यू विल सी सम्थिं आमेजी यार यार यह बहुत खतरनाक टर्न्स आ रहें यहां पर मैं ओवर टेक नहीं कर रहा हूँ रखके पीछे यह लेन मेंटर कर रहा हूँ चलो अभी खीच लेते हैं थोड़ा साइट दे दे साइट दे दे और वो रही सामने पहाड चले क्या उसमें गाड़ी उठेगी उसमें वाओ यार मैं जब छोटा था ना मेरा पाबा जब लेके आये थे हम लोगों को जारकंट उस टाइम हम लोग देखे थे वह आगमी तो मतलब पीच में चल रहा है तो यह देखो कैसे यह लोग लेके जा रहे हैं यह सब कोईला है यह जो रोड के साइट साइड हो में दिख रहा है ना यह सब पुरा कोईला है एक दो पीच उठा लूँगा मैं गाड़ी पर जब रिटन आँगा तो रिटन आज ही आना है हम लोगों को तो गाइस वीडियो को दो पार्ट में डिवैट कर दूँगा ठीक है पार्ट वान पार्ट टू तो गाइस फोर्ट गेर पर ही चला रहा हूं क्योंकि फीफ्ट गेर डाल के कोई फायदा नहीं है ओ भाई साब उधर देखो यार कुरा जारगंट दिख रहा है तो देखो थोड़ा जूम कर देता हूं ये लोगों के लिए जूम कर दिया ठीक है और यहाँ पर शाहिद ट् करो क्या है वह आप लोग बोल सकते हो नहीं नहीं आप लोग नहीं बोल सकते हो वह मास्टर्ट है ठीक है तूरी शाथ लेजे तूरी शाथ चलो साइट देदो भाई साइट देदो और सामने से बाई करें नहीं थोड़ो बाई कवाले को पार होने दो और यहाँ पर देखो यह बॉइल्स वहाँ बेस हो रहे हैं क्यूंकि गाई बगरी को चाराने के लिए लेके आया है यह लोग मेरे को सीगनल दे रहा है पार होने के लिए रुख जा टर्निंग पे कैसे पार हो जाओ वा यार इट्स वेरी होट मान शायद मैंने गलत टेंप्रेचर बता है कितना है टेंप्रेचर देख न तिरा मोबाईल मेरा घड़ी कभी गलत दिखाते हैं कनेक्टेट नहीं है न छोटा प्लॉट्स जहां पर ये लोग खेती करते हैं कितना ट्वेंटीवान हम लोग के उधर तो अभी कितना होगा कितना 18 19 20 ऐसे होगा इसके वज़ा से जाना होगा अचा सीशा बंद किया है ना इसलिए बट फिर भी साइध इधर कौरा बगरा नहीं लगेगा ना यार कोईला ही कोईला मतलब रोड के साड में क्यों फेका हुआ है अच्छा मतलब यह सब रिजेक्टेड है साइध बंपर है यार सामने बंपर दे देता यार कुछ भी इसे जाखंड इसा आँ मतलब यह लाइन हम लोग का मेल हम लोग का जो क्या कहते है उसको क्या है रही जन्मा भूमी फिक उत्रा हिंदी हमको मेरे को पता नहीं है ठीक है हम लोग का जो जन्मा भूमी है वो जारकंट से है ठीक है तो गाईज हम लोग आये है जारकंट और देखते हैं अगर टाइम मिले तो अच्छा कोई लोकेशन आप लोगों को दिखाऊंगा ठीक है रुगजा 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 पार होने दे चलो अभी तो पांच्वा लगा सकता हूं पांच्वा यार लगा लिया अभी क्या सड़के यार भाई सहाव यार कौन कहता है जारकंट मतलब क्या कहता है यार उसको रोड अच्छा नहीं है मस्त रोड है देखो भाई इधर क्यों आ रहा है वो पिकप वाले उन्हें लेन पे जाना कि एधर लेकिन एक चीज़ देखा मैंने जो भी वगेरा पार हो रहा है न सब हेलमेट पहने होएं सहिद कोई कड़ी नियम होगा हमारे उदर भी सही है सब हेलमेट पहनते होंगे मतलब पहनते हैं वह भाई क्या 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 रोड है यार देखो अब ही मतलब ऐसे गर क्यों तो पुरा यह सीशा में लग रहा है वाँ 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 चलो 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 हम लोग तो सीधा सीधा ही जा रहे हैं मैं आप वगरह कुछ देख नहीं रहे हैं बस मज़े ले रहे हैं ठीक है हो जाएंगे अभी तो मुश्किल नहीं तुन लेंगे फिर रास्ता वापस तो गैस चलिए अभी रखते हैं ठीक है अबैं से मिल्ते हैं थोड़ी दिर बाद है मैं ऐसे बोल्रूरा हला जैसे फोन पर बात कर रहा हूं एर हैют नहीं है अथना ग्राह्विंग मतलब क्या करतें ब्लॉगिंग, ब्लॉगर एपना हैबिट नहीं है, तो चलो अभी मिलते हैं थोड़ी देर बात, क्योंकि थोड़ा खीचना है, मैं आप तो चलो सही दिखा रहा है, मतन बिर्यानी पार हो रहा है, मैं देख नहीं कि इतर एक बी बस नहीं दीख रहे जेखा हो उतना कंट्रोल वाला नहीं हो रहा है तो कि अभी रखते हैं और मिलते हैं थोड़ी दोड़ाद